नमस्कार आपने देखना शुरू कर दिया है दाइंगल और मैं हूँ आपके साथ शवी अवस्ती दोस्तों इन दिनों कहा जा रहा है कि सचेन पाइलेट और अशोग घैलूत के जो कैम्प बने थे उनमें से पाइलेट कैम्प कमजोर होता जा रहा है लेकिन जिस तरह की स्तिती बनी होई है उसे देखके लग रहा है कि पाइलेट कैम्प कमजोर नहीं हो रहा है बलकि पाइलेट कैम्प पूरी तरह खत्म हो चुका है अब ऐसा हम क्यों के रहे हैं आप सोच रहे हैं कि ये सियासी बाते हैं ऐसा कुछ नहीं है दरसल अगर हम थोड़े से जो बीते दिनों में कुछ घटना क्रम हुए हैं उन पर ध्यान दें तो ऐसा लगता है कि जो सीम अशोग घलो चाहते थे ठीक वैसे ही उसी रणनीती के तहत आगे भड़ रहे हैं और ऐसा ही कुछ राजस्थान में हो रहा है क्योंकि राजस्थान में थोड़ा सा फ्लेशबैक में चलते हैं तो कुछ ऐसा हुआ था जिसके बाद कॉंग्रेस को कमजोर करने की कोशिश की गई थी दरसल कॉंग्रेस के ही उपमुख्य मंत्री जो सचिन पाइलेट हैं जो उस समय PCC चीफ भी थे उन्होंने बगावत कर दी थी और बगावत भी ऐसी जिसमें BJP शामिल थी और कहा जा रहा था कि ये पूरा खेल BJP और सचिन पाइलेट का मिला जुला है राजस्तान में सरकार को किराने का लेकिन उसके बाद दरसल हुआ ये कि पूरा खेल फ्लॉप हो गया और उसके बाद सचिन पाइलेट को मजबूरी में वापिस कॉंग्रेस में आना पड़ा लेकिन तब ही से लगादार कोशिश हो रही थी कि कैसे भी तुबारा से गैलोत सरकार को आइस्तिर किया लेकिन सीयम अशूग गैलोत कोई नए खिलाडी नहीं है सीयम अशूग गैलोत पुराने खिलाडी है और आजनीती के दुरंदर माने जाते हैं चाड़क क kingsins अब ऐसे में उनके सामने जो चोटी चोटे पैंतरे थे वो सारे विफल हो गए और सीयम अशूग गैलोत जो जड़े थी उनको मजबूत करते चले गए इसके शुरुआत हुई गोविन सिंग डोटासरा को PCC चीफ बनाने के साथ क्योंकि सबसे बड़ी चीज थी कि जब तक संगठन और सत्ता एक साथ नहीं होगी तब तक मजबूती लाना ना मुमकिन है और ये बात अशोगेलोद बह पछार भी थंचुका है इसी दोरान बीते एक दो दिन पहले ही कुछ प्रभारी न्यूक्ति किये गए जो इन चुनावों के ध्यान में रखते हुए न्यूक्ति किये गए इस साथ जो 55 समीतिले के चुनाव होने हैं और जितने भी आने वली जो भी चुनाव है उनको ध्या कैम्प नाराज है असंदोश है लेकिन उसके बाद एक चीज निकल के सामने ये भी आई कि ऐसा कम ही है क्योंकि अंदरूनी खाने अगर देखा जाए तो कैम्प काफी हद तक तूट चुका है क्योंकि ये कैम्प वो था जो उस समय साथ थे सचिन पाइलेट के जब सचिन सब्सक्तर निष्ट तो फारट को कमजोर करें और शाहिद यही वजय है कि सचिन पाइलेट के साथ जितने लोग तब थे, अब नहीं है, अब वो लोग अभी भी उसी पार्टी के साथ है, उसी पद के साथ हैं, वो PCC Chief के साथ हैं, जो अब गोविन सीग्डू असरा है क्यो में अधिकांश लोग वो हैं जो कि पार्टी के साथ निश्थावान बने हुए काम कर रहे हैं ना कि वो लोग जिन्होंने बगावत की या ना कि वो लोग जिन्होंने कॉंग्रिस को कमजोर करने की कोई प्रयास किये ऐसे में ये बात तो साफ है कि अब कहीं पर भी कैम्प का जिक्र नहीं कर सकते क्योंकि ये सचेन पाइलेट केम्प है या घैलोद केम्प है क्योंकि ये जो लोग है ये वो हैं जो निश्थावान तरीके से कारे कर रहे थे और उनको उनका काम सौपा गया है और जो लोग काम नहीं कर रहे थे या जो बगावती सुर अपना रहे थे या जो वो पार्टी को गम्जोर करने के लिए कोशिच कर रहे थे उनको जिम्मिदारिया नहीं सौपी गई है अब ऐसे में जो एक बड़ा फेर बदल किया गया है इसके बाद से जो PCC चीफ गोविन सिंग रोटासरा हैं उनका भी कद बड़ा है क्योंकि सबसे बड़ा रीजन ये है कि BJP के जो प्रदेश अद्यक्ष थेंशतीश पुनिया उनके सामने कई चुनोतिया हैं उनके सामने सबसे बड़ी चुनोती ये है कि वो अपने मन मुताविक किसी भी तरह का फैसला नहीं ले सकते हैं क्योंकि उनके सामने भी कई दुरंदर नेता हैं जो कि टांग अड़ाने के लिए खड़े रहते हैं, अब ऐसा ही कहा जा भार था, गोविन सिंग रोटासरा के लिए कहा जा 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 लाता कि पीछ जो समन्वे रखा है उसके बाद साफ सोर पर कहा जा सकता है आला कमान की तरफ से भी जब जरुरत पड़ी तो उनी को बुलाया गया इससे साफ है कि गोविन सिंग डोटासरा जो उनकी एक जिसलिए उन्हें बनाया गया था वो अपनी उस दायत्व को जिम्मेदारी को बखुबी निभा रहे हैं और यही वज़य है कि चाहे राजस्तान के मुख्यमंत्री अशुक गहलोत हो अजय माकन हो जो कॉंग्रेस के प्रवारी है या फिर आला कमान सभी जगे वो खरे उतरते नजर आ रहे हैं अब इसके बाद यह तो साफ है कि यह तैयारी अभी की नह जाए इसलिए शायद यह धीरे-धीरे कोशिश हो रहे है कि जो कैम्प बनाए गए थे चाहे वह पाइलेट कैम्प हो डुटासरा कैम्प हो डूडी कैम्प या फिर गहलोत कैम्प उनको खतम करके कॉंग्रेस को बनाया जाए और कॉंग्रेस के एक हाथ जो सिंबल है उसके पर चुनाब लड़ा जाए और लगातर इसी तरह की ये कोशिश होती ही नजर आ रही है। अब जब कॉंग्रेस ने निकाला संकल पत्र तो उसमें सचिन पाइलेट का फोटो नहीं था। लेकिन अब इन दोनों में अंतर क्या है ये तो सभी जानते हैं क्योंकि वसंदरा राजे पूर्व मुख्यमंत्री हैं। मनमुटाव है या फिर अंदुर्णी जो कले है उस पर काम कर रही है और उससे मजबूती पाने के कोशिश कर रही है। बीजेपी इनको वैसे ही इग्नूर कर रही है जैसे कि कॉंग्रेस ने कुछ समय पहले किया था। और ये उसी एक चोटी चोट की समान है जो आगे भड़ कर एक बड़ा घाव बन सकता है। कि कॉंग्रेस के साथ हुआ था जो बड़ा घाव वो कॉंग्रेस के साथ लगा था जब बगावत की गई थी। तो ऐसा ना हो कि बीजेपी कहीं इसी पर चलते चलते दुबारा से उस जगे आके खड़ी हो जाए जिस जगे पर कुछ समय पहले कॉंग्रेस कड़ी थी। तो भी कीजिए और जैसा आपको अच्छा लगे वो कमेंट कीजिए लेकिन मर्यादा का थोड़ा सा ध्यान रखिए नमस्कार